नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा ऑलरेडी raj kundra के ऊपर जो पोर्नोग्राफी का पूरा केस चल रहा है वो तो आपने सुना होगा, उसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बन चुका है। लेकिन यहां पर एक और मुसीबत आ गई है, सिर्फ raj kundra के ऊपर नहीं, shilpa shetty के ऊपर, क्योंकि SEBI, that is Securities Exchange Board of India, जो कि हमारी मार्केट की रेगुलेटर है, उनके द्वारा फाइन किया गया है इन दोनों के ऊपर, और इनकी जो कंपनी है उसके ऊपर भी ये पूरा फाइन लगाया गया है। ये आप देख सकते हो यहां पर SEBI imposes rupees 3 lakh fine on Shilpa Shetty Raj Kundra for violating insider trading rules. तो आपको पता है मार्केट के अंदर कोशिश की जाती है सेबी के द्वारा कि कोई भी पर्सन insider trading ना कर सके, उससे रिलेटेड जो भी रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उसको फॉलो किया जाए। तो हम इसके बारे में समझेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या था, क्यों यहां पर फाइन लगाया जा रहा है सेबी के द्वारा। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि मैं आपको बता रहा था, Securities and Exchange Board of India, इनके द्वारा कोशिश होती है कि insider trading ना हो। अब देखिए insider trading का मतलब क्या होता है, मैं बहुत ही एक सिंपल एग्जांपल से बताता हूं। सपोज कोई कंपनी है, कंपनी ए बी सी, और अगर आप उसके अंदर एम्प्लॉय हो तो ऑब्वियस सी बात है कि उस कंपनी के बारे में आपको कुछ ना कुछ जानकारी होगी, या फिर हो सकता है कि आप इस कंपनी के बहुत किसी करीबी के पास क्लोज हो तो उससे आपको कोई इंफॉर्मेशन मिल गई हो, तो वो इंफॉर्मेशन मार्केट में आने से पहले ही आपने इस कंपनी के शेयर्स की ट्रेडिंग कर ली, मार्केट में आपने पहले ही खरीद लिया, क्योंकि आपको पहले से अंदाजा होगा कि इसका जो शेयर प्राइस है वो बढ़ेगा रिजल्ट आने के बाद। तो इस तरह की जो चीजें की जाती हैं लोगों के द्वारा, इसी को एक तरह से आप insider trading कह सकते हो। ये वैसे बहुत ही वाइडर टर्म, टर्म है, इसके अंदर बहुत सारे चीजें आती हैं और इसीलिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हुए हैं। तो हुआ क्या है कि जो shilpa shetty हैं और जो उनके हस्बैंड है raj kundra, और उनकी उन दोनों के द्वारा बनाई हुई एक कंपनी है, आपको पता होना चाहिए, वियान इंडस्ट्रीज। वियान इंडस्ट्रीज में अगर आपको बताऊं तो बताया जाता है कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, ड्यूरेबल आइटम्स हो गए, उसमें ये इन्वॉल्व होता है, उसके अंदर ट्रेडिंग होती है। और वियान बेसिकली उन्होंने अपने बच्चे के नाम पर ये रखा है। तो ये इनके ऊपर 3 लाख रुपए का फाइन लगाया गया है, क्योंकि जो रूल्स रेगुलेशन है insider trading से रिलेटेड उसका वॉयलेशन किया है इन लोगों ने। और इसका मेन कारण यह है क्योंकि 3 साल के बाद उन्होंने यहां पर जो प्रेफरेंशियल शेयर्स का अलॉटमेंट था उसके बारे में बताया। Don't worry, आप डरिए मत कि ये प्रेफरेंशियल शेयर क्या है, ये 3 साल का डिले क्या है, अभी मैं बहुत ही सरल शब्दों में आगे आपको बता दूंगा। लेकिन सबसे पहले यहां पर आप देख सकते हो कि सेबी के द्वारा ये जो नोटिफिकेशन लिखाया गया है, और यहां पर आप देख पाएंगे जो रिपु सुदांत कुंद्रा, ये वही है raj kundra जिनको कहते हैं, shilpa shetty हो गई, और साथ ही साथ जो उनकी कंपनी है वियान इंडस्ट्रीज। तो एग्जैक्टली एलिगेशन क्या है वो पहले हम देखेंगे। देखिए 2015 में ये जो कंपनी है उनकी वियान इंडस्ट्रीज, अब ध्यान रखिएगा वियान इंडस्ट्रीज के प्रमोटर हैं raj kundra और shilpa shetty. देखिए प्रमोटर जब मैं कहता हूं तो जैसे कि आप देख सकते हो ये वियान इंडस्ट्रीज है और ये लिस्टेड है मार्केट में, मतलब कि इसके शेयर्स की बाइंग एंड सेलिंग होती है स्टॉक मार्केट के ऊपर, और अभी बहुत ही नीचे चल रहा है, मतलब इसकी ऐसा कोई वैल्यू है नहीं। आप देख पाओगे यहां पर 2000 18 में ये अपने पीक पर चला गया था, 40 रुपीस के आसपास इसका शेयर का वैल्यू था, और अभी तो ये एक रुपए से भी कम हो रखा है, मैं लेटेस्ट आपको बता रहा हूं। तो इस कंपनी के अंदर किसकी हिस्सेदारी है, प्रमोटर कौन है, मतलब किसने इसको स्टार्ट किया था, ओरिजिनल शेयर किसके पास है, तो ये उनको प्रमोटर्स कहते हैं। यहां पर आप देख सकते हो 51% जो है हिस्सा यहां पर प्रमोटर के पास है, और प्रमोटर मैंने आपको बता दिया कौन है, raj kundra और shilpa shetty. तो क्या हुआ था कि वियान जो इंडस्ट्री है उन्होंने प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट निकाले थे इन द ईयर 2015। अब देखो प्रेफरेंशियल शेयर इशू का मतलब क्या होता है। बेसिकली आपने देखा होगा कोई भी कंपनी जो है वो अपने पास पैसा लाना चाहती है अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए, तो वो पैसा कैसे आ सकता है? या तो वो कंपनी जाएगी बैंक के पास जाएगी, कहेगी उधार दे दो हमको, या फिर आपने देखा होगा इशू निकाला जाता है पब्लिक इशू, जिसको हम आईपीओ कहते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा जोमैटो का आईपीओ आया होगा। तो इसके तहत क्या होता है कि जोमैटो अपना शेयर जो है पब्लिक को बेचती है और पब्लिक अपना पैसा अपना निवेश करती है इसके अंदर, और जोमैटो के पास वो कैपिटल आ जाता है और फिर वो लोग अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए लगा सकते हैं, या फिर जो उनके ओनर थे उनके पास बेनिफिट आ जाएगा। लेकिन यहां पर बेसिकली क्या होता है कि जब आईपीओ निकालना है, इस तरह के जब बड़े काम करने हैं, तो उसमें लंबा समय लग जाता है। अगर किसी को तुरंत पैसा चाहिए, कोई कंपनी है, कंपनी एबीसी, अगर उसको तुरंत पैसा यहां पर चाहिए तो प्रेफरेंशियल शेयर इशू कर सकती है। इसका मतलब यह होता है कि वो कंपनी शेयर इशू कर रही है कुछ लोगों के लिए, मतलब प्रेफरेंस दे रही है कुछ लोगों को। हो सकता है कि उस कंपनी के जो खुद के प्रमोटर हों उनको यहां पर प्रेफरेंस दिया जाए, और इसीलिए हम इसको कहते हैं प्रेफरेंशियल शेयर इशू। एक एग्जांपल के तौर पर देखो, अगर सपोज कोई कंपनी है, मान लो एबीसी मान लो, और उसका ऑलरेडी दस हजार शेयर है, ये आपका बटा हुआ है, किसी का किसी के पास हजार शेयर है इसका, किसी के पास पांच हजार शेयर है, मतलब टोटल मिलाकर दस हजार है। अब इसमें कंपनी क्या कर रही है, और हजार शेयर यहां पर नया निकाल रही है, और हजार शेयर में कुछ लोगों को प्रेफरेंस दे रही है कि आप ये और शेयर खरीद लो हमारा, तो इसी को कहा जाता है प्रेफरेंशियल शेयर इशू। अब देखो इसमें बेनिफिट क्या होता है, बेसिकली जो भी इसको खरीदता है ना, तो आगे चलकर सपोज वो कंपनी बैंकरप्ट हो गई, वो कंपनी खत्म हो गई, तो उसके एसेट्स वगैरह बेचे जाएंगे, जो भी चीजें की जाएंगी, उस केस में क्या होगा कि सबसे पहले जो भुगतान है वो यहां पर प्रेफरेंशियल शेयर को दिया जाएगा, उनको पैसे लौटाए जाएंगे, और उसके बाद बाकी के जो शेयर होल्डर्स हैं उसको वहां पर पैसे लौटाए जाएंगे। तो ये वाला जो शेयर इशू किया जाता है इसको हम कहते हैं preferential share issue. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो वियान इंडस्ट्रीज ने 2015 में क्या किया, पांच लाख नए शेयर्स अलॉट किए, मतलब प्रेफरेंशियल शेयर दिए, मतलब कि कुछ लोगों को दिया गया, जिसमें से जो प्रमोटर्स हैं, प्रमोटर कौन है मैंने आपको पहले ही बता दिया, raj kundra और shilpa shetty. उन्होंने क्या किया कि one lakh twenty eight thousand eight hundred shares दोनों ने अकेले अकेले ले लिया, मतलब raj kundra ने भी इतना शेयर ले लिया और shilpa shetty ने भी एक लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ शेयर जो हैं ले लिए यहां पर। तो ठीक है, प्रेफरेंशियल शेयर निकाला जाता है, ये नियम कानून है, कोई भी कंपनी निकाल सकती है, चाहे लिस्टेड हो अनलिस्टेड हो, कोई बात नहीं। तो प्रॉब्लम क्या है इसमें, यहां पर इन्होंने निकाल दिया, लेकिन बेसिकली क्या है कि जब भी इस तरह के प्रेफरेंशियल शेयर निकाले जाते हैं तो उसमें सेबी की एक गाइडलाइन आती है जिसको कहा जाता है insider trading रूल्स 2015।
इसके हिसाब से यह है कि जब भी कोई प्रमोटर प्रेफरेंशियल शेयर खरीदता है तो उसको दो दिन के अंदर यहां पर कंपनी को बताना होगा। मतलब raj kundra और जो shilpa shetty हैं उनको इन्फॉर्म करना चाहिए था पहले कंपनी को दो दिन के अंदर कि हमने ये शेयर लिया है, अगर उस शेयर की वैल्यू 10 लाख से ज्यादा है, ये कंडीशन है। और फिर वो कंपनी विवान इंडस्ट्री क्या करेगी, अगले दो दिन के अंदर यहां पर स्टॉक एक्सचेंज को डिस्क्लोज करेगी, बताएगी। अब स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, मतलब ये कंपनी जहां पर भी लिस्टेड है उसको ये बताएगी कि देखिए यहां पर हमारी कंपनी ने इतना जो प्रेफरेंशियल शेयर है वो अलॉट किया है। अब ऐसा क्यों किया जाता है? जाहिर सी बात है, अगर कोई कॉमन पब्लिक है, सपोज मैं और आप, अगर हमने इसमें इन्वेस्ट किया होगा इस कंपनी में, तो हमारा हक बनता है ना ये जानना कि कंपनी कर क्या रही है, किसको कितना प्रेफरेंशियल शेयर अलॉट किया गया। उसी के बेसिस पर मैं डिसाइड करूंगा कि क्या मुझे ये शेयर अभी रखना है कि बेचना है, क्या करना है। तो ये पब्लिक के पास इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, लेकिन इन्होंने क्या किया, यहां पर यह इंफॉर्मेशन बताया नहीं। सेबी ने यह बोला है कि दोनों के द्वारा करीब ढाई करोड़ के आसपास, ढाई ढाई करोड़ दोनों ने यहां पर ये ट्रांजैक्शंस किया था, उसको बताया नहीं, और इसी की वजह से यहां पर ये जो पूरा फाइन है वो लगाया गया है। यहां पर सेबी का कहना है कि 2019 में जाकर इन्होंने इसके बारे में डिस्क्लोज किया। अब आप खुद सोच के देखो, यहां पर जब 2015, 16, 18, यहां पर आप देखिए काफी ज्यादा आपको वैल्यू दिख रही होगी शेयर की, और आगे चलकर उन्होंने 2019 में बताया जब इस शेयर की वैल्यू बहुत नीचे आ गई थी, तो उस समय क्या फायदा, पहले आपको बताना चाहिए इसके बारे में। तो ये नियम कानून है, इसको लेकर इनफैक्ट मैं आपको यह भी बता दूं कि shilpa shetty और कुंद्रा से जवाब भी मांगा गया था सेबी का कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया, और उन्होंने इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को एक्नॉलेज किया, बोला कि ये हमारी मिस्टेक है, लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कह दिया कि हमने मेलाफाइड इंटेंट से नहीं किया था, हमने जानबूझकर नहीं किया, ये बस हमसे मिस्टेक हो गया। अब जो भी है, अब वो सही बोल रहे हैं गलत हो रहे हैं मुझे तो नहीं पता, लेकिन जो सेबी है उन्होंने इस बात को नहीं माना। उन्होंने कहा कि नहीं, ये आपसे गलत हुआ है और इसी की वजह से हम आपके ऊपर 3 लाख का फाइन लगा रहे हैं। बस यही पूरा केस है। कल से इसके बारे में काफी चर्चा हो रही थी कि सेबी ने फाइन लगा दिया, क्या है एग्जैक्टली, तो ये पूरा मामला है। जाने से पहले मैं आपको करंट स्टेटस भी बता दूं कि जो पूरा raj kundra वाला केस चल रहा है, पोर्नोग्राफिक फिल्म्स वाला, उसमें यहां पर वो बेल लेना चाह रहे थे, लेकिन यहां पर जो प्रोसिक्यूशन है, मतलब सरकार की तरफ से जो रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने कह दिया कि नहीं, बेल नहीं देना चाहिए यहां पर, क्योंकि अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है, अगर उनको बेल दिया गया तो उसमें कुछ ना कुछ बाधा आ सकती है। लेकिन raj kundra के जो लॉयर हैं उन्होंने कहा कि देखिए कुंद्रा कोई टेररिस्ट तो है नहीं, आपको यहां पर बेल दे देना चाहिए, ये तो हक बनता है एक सिटीजन का। तो ये पूरा मामला चल रहा है, लेकिन अभी कोर्ट ने बेल नहीं दिया है, कोर्ट ने बेल को रिजेक्ट कर दिया। आई थिंक शायद अगले 14 दिन तक और कस्टडी में लिया गया उनको। लेट्स सी कि किस तरह से चीजें टर्न आउट होती हैं, लेकिन डेफिनेटली इस पूरे न्यूज के दौरान यहां पर एक और न्यूज आ गया था कि सेबी के द्वारा फाइन है। आई होप कि समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, जो सेबी के चेयरमैन होते हैं, आपको पता है securities exchange board of India, उनके जो चेयरमैन हैं, हेड हैं, उनका अपॉइंटमेंट कितने साल के लिए होता है ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी मुझसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, studyiq.com पर जा सकते हैं, काफी अफोर्डेबल रेट्स पे सारे कोर्सेज आपको वहां पर मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.